नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। अगर आप इस चैनल से पहली बार जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जो नोटिफिकेशन लेके आया हूं वो है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए ने और एक ministry of education government of India का एक इनिशिएटिव है सभी को शिक्षित करने के लिए, जिसका नाम है स्वयं, जिसका मतलब है study webs of active learning for young aspiring minds. इसके लिए जो है इन्होंने जो एक सेमेस्टर वाइज एप्लीकेशन इनवाइट की गई है जिसमें 300 से भी ज़्यादा कोर्सेज जो है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो फ्री में प्रोवाइड कर रही है उन लोगों के लिए जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी क्षेत्र में इन सब चीज़ों से, इन सब सब्जेक्ट से अछूते हैं। तो आप लोग अगर कोई भी स्टूडेंट free online course जो है, सर्टिफिकेट कोर्स जो है, इसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। ये पब्लिक नोटिस 16 दिसंबर 2021 को आया है। इसमें study webs of active learning for young aspiring minds Swayam July 2021 semester, जुलाई में इसके एग्ज़ाम मोस्ट प्रोबेबली होने हैं। तो पहले इसका जो है ये टेस्ट लेंगे, डेट ऑफ एग्जामिनेशन इसमें सब कुछ बताई गई है। ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए ने जो है वो एप्लीकेशन इनवाइट किए हैं स्वयं के लिए for certification to various courses for the July 2021 semester. ये जो जुलाई 2021 का सेमेस्टर था इसके एग्ज़ाम जो है ये अब करवाए जा रहे हैं। इसके लिए ऑनलाइन जो सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म है थ्रू वेबसाइट, ये ऑनलाइन ही भरी जाएगी। ये 16 दिसंबर 2021 यानी कल से शुरू हो चुकी है, जिसकी लास्ट डेट 2 जनवरी 2022 तक है। अगर लास्ट डेट के जो फी सबमिट करने की बात करें हम, जिससे आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग या यूपीआई से आप सबमिट कर सकते हैं, उसकी लास्ट डेट जो है वो 3 जनवरी 2022 जो है रात को ग्यारह बज के पचास मिनट तक रखी गई है। फिर अगर हम बात करें, अगर आपने कोई भी करेक्शन इसमें करनी है एप्लीकेशन फॉर्म में ऑनलाइन, तो आपको वो 4 जनवरी तक, 4 जनवरी से 6 जनवरी तक 3 दिन का आपको मौका दिया जाएगा। 3 दिन के अंदर आप कोई भी डेट ऑफ बर्थ, कोई सर्टिफिकेट में किसी भी तरह की नाम या किसी भी तरह की आप उसमें करेक्शन करना चाहते हैं, चेंजेस करना चाहते हैं, तो आप 4 जनवरी से 6 जनवरी तक वो चेंजेस कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो एडमिट कार्ड है वो बाद में आपको उसकी डेट अनाउंस की जाएगी, उसके बारे में जो है एनटीए अलग से एक नोटिस, पब्लिक नोटिस जारी करेगा। फिर डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो जुलाई सेमेस्टर के एग्ज़ाम है उसके लिए अगर एग्जामिनेशन की बात की जाए तो फरवरी 2022 में ये जो है एग्ज़ाम आपके होने हैं। आ, बाकी जो एग्जैक्ट डेट है वो आपको एनटीए की वेबसाइट पे बाद में बता दी जाएगी। अगर हम इसमें ड्यूरेशन की बात करें और टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें, ड्यूरेशन की अगर बात करें तो ये दो एग्ज़ाम आपके हो गए, ये 3 घंटे के रहेंगे।
थ्री आवर्स का रहेगा। पहली जो मॉर्निंग शिफ्ट होगी वो नौ बजे से सुबह बारह बजे तक दोपहर को होएगी और इवनिंग शिफ्ट आपकी तीन बजे से छः बजे तक रहेगी। इसमें आप जो लैंग्वेजेस कोर्सेज की है वो कोर्सेज के अकॉर्डिंग ही रहेगी, इंग्लिश या जो कोर्सेज स्पेसिफिक लैंग्वेज है वो उसके अकॉर्डिंग ही रहेगी। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप इसको चेक कर सकते हैं। लगभग 300 से भी ज़्यादा, अभी 300 की इन्होंने जो नोटिफिकेशन निकाली है, 300 जो इन्होंने सब्जेक्ट विषय जो इन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं उसमें 300 सब्जेक्ट के लिए सर्टिफिकेट कोर्स के लिए इन्होंने एप्लीकेशन इनवाइट की है जुलाई 2021 2021 सेमेस्टर के लिए। इसमें आगे इन्होंने एनटीए बताता है the candidate are requested to undertake the correction very carefully as no further chance of correction. जो इसमें करेक्शन का जो आपके पास टाइम दिया है 4 जनवरी से 6 जनवरी तक, उसमें आपने जो एक बार मेंशन कर दिया इस टाइम इन तीन दिनों में जो भी आपने करेक्शन करनी है वो कर लीजिए, उसके बाद आपको कोई मौका नहीं दिया जाएगा। फिर <coughs> उसके बाद अगर हम बात करें तो इसमें यह भी कहा गया है कि आपको रेगुलरली इनकी ऑफिशियल साइट पे जो है विजिट करना है। फ्रेंड्स, अगर हम स्वयं की बात करें तो ये Ministry of Education Government of India का एक एक इनिशिएटिव है टू एजुकेट द पीपल. ये free education जो है एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है देश के अंदर, जिसमें 300 कोर्सेज की कोर्सेज के लिए free education, online free education जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रोवाइड कर रही है। तो दोस्तों आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, अगर आप स्वयं के थ्रू किसी भी जो इसमें आपको अलग-अलग विषय बताए गए हैं, कोर्स बताए गए हैं, उन कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट जो है फॉर्म फिल करने की वो 2 जनवरी 2022 है। कल ये नोटिस पब्लिश हुआ है और इसके जो एग्ज़ाम है वो फरवरी 2022 में होने तय हुए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अगर आपका कोई भी सवाल हो तो ज़रूर पूछिएगा। मैं आपके हर सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।